पाठ चार, धीरज का फल। एक धनी मनुष्य बड़ा दयालु था। वह प्रतिदिन भूखे बालकों को अपने हाथ से रोटियाँ बांटता था। जो भूखे को खाना खिलाता है, उसके मन में बड़ी खुशी होती है। धनी मनुष्य को भी भूखों को भोजन कराने में बड़ा सुख मिलता था। धनी मनुष्य के घर हज़ारों बालक भोजन लेने के लिए प्रतिदिन इकट्ठे होते थे। वे भला चुपचाप क्यों रहने लगे? सब बच्चे पहले खाना लेने के लिए आपस में झगड़ते थे। वे पंक्ति में खड़े नहीं होते थे। लेकिन एक छोटी लड़की इन सब बालकों से अलग थी। वह चुपचाप सबसे पीछे रहती थी। वह किसी से झगड़ती नहीं थी। वह शोर भी नहीं मचाती थी। सबसे पीछे रोटी लेकर चुपचाप चली जाती थी। बहुत बार उसके लिए रोटी भी नहीं बचती थी, तब भी वह खाली हाथ लौट जाती थी। आज फिर रोटियाँ बांटी गई। सब बच्चे प्रतिदिन की भांति लड़ते झगड़ते अपनी अपनी रोटियाँ लेकर चले गए। सबसे अंत में आज भी वह लड़की अपनी रोटी लेने पहुँची। धनी मनुष्य ने उसे एक रोटी दी। उसकी रोटी अन्य रोटियों से मोटी थी। लड़की रोटी लेकर चुपचाप अपने घर चली गई। लड़की ने अपने घर जाकर खाने के लिए रोटी तोड़ी तो उसमें से सोने की कई अशर्फियाँ निकलकर नीचे गिर पड़ी। लड़की की माता बोली, बेटी, ये अशर्फियाँ भूल से रोटी में रखी गई हैं, जाकर इन्हें उस धनी व्यक्ति को लौटा दो। लड़की अशर्फियाँ वापस करने गई तो धनी व्यक्ति ने कहा, बेटी, तुम सब बच्चों में अच्छी हो, तुमने रोटियों के लिए कभी शोर नहीं मचाया, जल्दी नहीं की, सदा धीरज रखा, ये अशर्फियाँ तुम्हारा इनाम है, इन्हें संभाल कर अपने घर ले जाओ।